मेश राशी दीपावली की रात लाल चंदन और केसर घिसकर उससे रंगा हुआ सफेग कपड़ा यदि आप अपने गल्ले अथ्वा की जोरी में बिछाएंगे तो उससे आपकी सम्रिध्धी में हमेशा व्रिध्धी होगी तथा आकस्मिक धन्हानी का अफसर भी नहीं आएग मेश राशी के लोग दीपावली की रास फटिक या कमल गट्टे की माला से इस मंत्र का जाप करें उन्पैट लिएस को रिशाब राश हेदी बहुत पैसा कमाने के बावजूद भी आप से विंग नहीं कर पा रहे हैं तो दीपावली पर लक्ष्मी पूजन के साथ साथ कमल के फूल की भी पूजा करें तथा बाद में इस फूल को लाल कपड़े में बांधकर अपने धन स्थान यानी तीजोरी लॉकर में रखें दीपावली की रात गाये के भी के दो दीपक जलाकर उन्हें किसी एकांत स्थान पर अपनी मनोकामना बताते हुए पर रखाएं शीघर ही आपकी हर मनोकामना पूरी होने के योग बनेंगे रिशाब राशी के लोग दीपावली की रात स्फटिक या कमल गर्टे की माला से इस मंत्र का जाप करें उन्पैट लिश्रूंग मिथुन राश है यदी आप धन की कमी से चूज रहे हैं तो दीपावली की रात लक्ष्मी गरनेश पूजन करते समय दक्षिना वर्ती शंक की पूजा करके उसे अपने धन स्थान पर रखें इससे आपकी आर्फिक स्थिती में काफी सुधार आ सकता है यदि आपका अर्ज से परेशान है तो लक्ष्मी पूजन के बाद गरनेश जी की प्रतिमा को खड़ी हल्वी की मालक नाए इससे आपकी परेशानी समाक्त हो सकती है मिथुन राशी के लोग दीपाहली की राक्स फटिक या कमल गट्टे की माला से इस मंत्र का जाप करें उतली है सब्सक्राश येदि आपको धन लाब की इच्छा है तो दिवाली की शाम को पीपल के पेड के नीचे तेल का पंच्चमुखी दीपक जलाए ये बहुत ही खास और अचुक उपाय है यदि आप दीपाहली पर पीला त्रिकोर्ण आक्रती का चंड़ा विश्ण उधगवान के किसी मंदिर में उचाई वाले स्थान पर इस प्रकार लगाए कि वहल राता रहे तो अगली दिवाली तक आपकी मनो कामना पुरी हो सकती है करक राशी के लोग दीपाहली की रात्स फटिक या कमल गड़ते की माला से इस मंत्र का जाप करें उचली एश्रूँ सिंग राशी दीपाहली की रात घर के मुख्ये दरवाजे पर गाय के भीका दीपक जला कर रखे यदि वह दीपक सुबह तक जलता रहे तो समझे की अगली दिवाली तक आपकी आर्थिक स्थिती में सुधार आएगा साथ ही मान सम्मान भी बढ़ेगा यदि शत्रू आपको परिशान कर रहे हैं तो दीपाहली की शाम को पीपल के पत्ते पर अनार की कलम से गोलोचन के द्वारा शत्रू का नाम लिखकर भूमी में दबा दे इससे आपको शत्रू द्वारा कोई हानी नहीं होगी सिंग राशी के लोग दीपावली की रात्स फटिक्या कमल गट्टे की माला से इस मंत्र का जाप करें उन्धरी श्रीज़ू कन्या राशी एधी आपको धन संबंधी कोई समस्या है तो आप दीपावली की रातलाल रुमाल में नारियल बांधकर अपने गल्ले अथवाती जोरी में रखें इससे धन लाभ हो सकता है इसके अलावा दीपावली के दिन दो कमल गट्टे की माला माता लक्ष्मी के मंदिर में अर्फित करें यदि आपको नौकरी संबंधी कोई समस्या है तो आप दीपावली से शुरू प्रत्य अमा वस्या पर रोज मीठे चावल कोई को खिलाए इससे आपकी समस्या का निदान हो सकता है कन्या राशी के लोग दीपावली की राच्वटिक या कमल गट्टे की माला से इस मंत्र का जाप करें उन्द श्री रैस्ट थुला राशी है दी आपको व्यासाय में घाटा हो रहा है तो आप दीपावली पर बढ़के पेड़ के पत्ते पर सिंदूर वगी से उन्द श्री श्री एनम मंत्र लिखें और इसे बते हुए जल में प्रवाहित करें मा लक्ष्मी की विशेश प्रिका पाने के लिए तुला राशी के लोग दीपावली की सुबह इसनान आधी नित्य कर्म करने के बाद किसी लक्ष्मी मंदिर में जाकर 11 नारियल अर्पित करें तुला राशी के लोग दीपावली की रात्स फटिक या कमल गट्टे की माला से इस मंत्र का जाप करें। प्रिश्चिक राशी इस राशी के लोगों को यदी धन की इच्छा है तो वे दीपावली पर अपने घर के बगीचे अबरांगे में केले के दो पेर लगाएं तथा इनकी देखभाल करें। इसके फन स्वयम ना खाएं, दूसरों को दान करें। यदी परिवार में अशांती है तो दीपावली की रात्ना किसर का फूल लाकर घर में कहीं छिपातें। जहां उसे कोई देखना सके। परिवार में शांती का वातावरण हो जाएगा। रश्चिक राशी के लोग दीपावली की रात्सफटिक या कमलगटे की माला से इस मंत्र का जाप करें। भन दिपावली की पुजा करते समय माता लक्षमी को कमलगटे की माला अर्थित करें। कमल का फूल भी यह दोनों चीज़ें माता लक्षमी को बहुत प्रिये हैं धन्यू राशी के लोग दीपावली की रात्स फटिक या कमल गट्टे की माला से इस मंत्र का चाप करें हुआ ही इसको मकर राशी काफी समय से यदी धन अटका हुआ है तो दीपावली की रात्स पीली मिठाई या पीले फल अर्पित करें मकर राशी के लोग दीपावली की रात्स फटिक या कमल गट्टे की माला से इस मंत्र का जाप करें हुआ है कुम्ध राशी धन प्राप्ति के लिए दीपावली की रात्स नारियल के कठोर आवरण में की डालकर लक्षमी जी के समक्ष दीपक जलाए यह दीपक रात घर जल इससे दाम पत्य जीवन में मधवरता आगी कुम्ध राशी के लोग दीपावली की रात्स फटिक या कमल गट्टे की माला से इस मंत्र का जाप करें हुआ ही रैकली श्रून मीन राशी यह दी आपको शत्रू पक्ष से परेशानी है तो दीपावली की रात करपूर के काजल से शत्रू का नाम लिखकर अपने पैर से मिटा दे शत्रू आपको परेशान नहीं करेंगे धन लाप के लिए दीपावली पर किसी लक्ष्णी मंदिर में जाकर कमल के फूल नारियल अर्पित करें तथा सफेड मेठाई का भोग लगाए इससे आपकी धन की समस्या समाप्त हो सकती है में राशी के लोग दीपावली की राच फटिक या कमल गट्टे की माला से इस मंत्र का जाक करें उप्री क्लियंक्स को